भीलवाड़ा अजमेर रोड स्थित एक फैक्ट्री में कार्यरत श्रमिक की शनिवार रात्रि बाइक टक्कर से मौत हो गई। श्रमिक ड्यूटी ज्वाइन करने के बाद बाहर किसी से मिलने गया था, जो कि हादसे का शिकार हो गया। इसे लेकर परिजनों के साथ ही श्रमिकों ने मृतक के आश्रितों को मुआवजा देने की मांग को लेकर फैक्ट्री में प्रदर्शन किया। पुलिस की समझाइश के बाद मामला शांत हुआ। वहीं फैक्ट्री प्रबंधन की ओर से आर्थिक सहायता का भरोसा भी दिया गया है। रायला थाना प्रभारी सुनील चौधरी ने बताया कि प्रबलवीर सिंह अजमेर हाईवे पर नानकपुरा स्थित फैक्ट्री में कार्यरत था। शनिवार को वह ड्यूटी पर आया और कुछ देर बाद ही वह किसी से मिलने जाने की कहकर फैक्ट्री से बाहर गया, जहां उसे किसी बाइक ने टक्कर मार दी। हादसे में प्रबलवीर सिंह की मौत हो गई। इस घटना को लेकर परिजनों के साथ ही श्रमिकों ने फैक्ट्री में प्रदर्शन कर मुआवजे की मांग की। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और समझाइश कर मामला शांत करवा दिया। थाना प्रभारी का कहना है कि फैक्ट्री प्रबंधन ने भी आर्थिक सहायता का भरोसा दिया है। उधर शव का रायला अस्पताल में पोस्टमार्टम करवा दिया गया। पुलिस मामले की जांच में जुटी है।